इतार सी में न्यास कालो ने इस्थित जुगी जहुपणी में सास बहु के विवात के चलते बहु ने सास को जिन्दा जला दिया और एवा मौत के घाट उतार दिया इस घटना में पुलिस ने मरग कायम कर महीला के शब को पोश्ट माटम के लिए सरकारी एस्पताल भेज बहु के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया है न्यास कालो ने इस्थित जुगी जहुपणी में सास बहु के बीच अक्सर बातों को लेकर जम कर जगड़ा होता था इसके बाद सास कृष्णा यादब को बहु बरसा यादब ने केरुसिन डाल कर आग के हवाले कर दिया जब महीला आग में जल रही थी और दोरान महले के लोगों ने महीला को बचाने का प्रयास भी किया लेकिन दर्वादा बंद होने के कारण महीला को बचाया नहीं जा सका कि लाश गर के सोचाले के पास मिली यह आस्ता बीती रात का है इस मामले में पुलिस ने मरग कायम कर महीला के शब को सरकारी अस्पताल में पोश्ट माटम के लिए भेजा है पुलिस बहु बर्शाज आदब के खिलाफ हरंतिया का मामला दज किया है पुलिस आरूपी महीला की तलाश कर रही है जाव अने मूल दें अठाने जाना सुझे अर्यार वहां तीबर रोग यावी तो इस में पुल नहीं खुले तरही है सर्थ इससा बताया कॉल ने वालों में सभी में नौ से सवनो बजे सबेरे का है और उसमें जो मूलत है मर्टिका है वो कृष्णा बाई याद्व है जो तो पच्पर वरश की है और वो अपने पुत्र जो है अजय यादो और वहू वरशा यादो के साथ यहां पर रहती है और जो इनके लड़के हैं वो सबेरे यहां पर एक वियर हाउस है वहां पर काम करने चलेगे जो लड़के उसके बाद जो है विवाद हुआ है और उस विवाद में जो तर्षी सामने आया है जो बहू है वरशा यादो उसमें अपनी साथ कृष्णा लड़के उपर कैरोसीन का ऑईल डाल के आग लगा दिया और जिसके काम उनकी मिश्की हो पहले भी होते रहे हैं जो पुलिस का रिकॉर्ड उसके अंसार विवाद इन लोगों के मद्धे पहले भी हुआ है और उसमें यह बताया जा रहा है कि जो बहू है इनके जो है किसी से मित्रवत के संबंध से इसको लेके परिवार के बुदूर्ग है उसके रूप में परिवाद उने किना इसका यह कहना था है कि बहारी किसी कुछ की मित्रवत संबंध नहीं रहना अच्छे से इसी कुले के दोनों पी जो है विवाद नहीं है मूल विवाद था और आज जैसा बताया जा रहा है कि एक तब है उस टब को मतलब जो है कि पिशना बाई आदो का पजिशन खर्फ की तो वो उसको बेज रहीं की उस पर भी आपकी थी वक्षा को इन सब कारणों की चलते हुए जो मूल कारण का है जो उनके मित्रवत संबंध उसमें सास एक नहीं को रोकती थी और आज जो फिर लड़ाई ही टाट करें उन सब का पढ़ना दे हुआ कि इन